तो दोस्तों आज मैं फिर से लेके आया हूँ आपके लिए NCL research and financial service limited का कंप्लीट शेयर एनालाइज। और इस कंपनी के ऊपर video बनाने के लिए हमें मोहम्मद जी ने कमेंट किया था। सो अगर आपका भी कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से video बना सकें। और अगर दोस्तों आप भी इस कंपनी के बारे में कंप्लीट जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो ये video आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होने वाला है। आप इस video को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए दोस्तों डीमैट अकाउंट नहीं है तो video के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और video के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से, जिसका आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपनी बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इस कंपनी का सितंबर 2022 का जो फ्रेश क्वार्टरली रिजल्ट है यहाँ पे देख लेते हैं। देख सकते हो आप रेवेन्यू पे डेढ़ सौ परसेंट का प्रॉफिट हुआ है कंपनी को year on year. Net income में कंपनी को प्रॉफिट हुआ है एक सौ पाँच परसेंट का। वहीं कंपनी का अगर नेट प्रॉफिट मार्जिन देखेंगे तो यहाँ पे साढ़े अठारह परसेंट के आसपास जो है इस साल में घट चुका है। ऑपरेटिंग इनकम कंपनी का पचास परसेंट रहा यहाँ पे इस साल में। और यहाँ पे कंपनी का कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू जो है यहाँ पे कुछ टेक्निकल इशू है, मैं आपको video के अंत में बता दूंगा। इस कंपनी का मेरे पास टोटल फिगर्स भी है, कितना प्रॉफिट हुआ है कितना लॉस हुआ है, सारे के सारे जानकारी इस video में मैं आपको देने वाला हूँ। तो हम लोग सबसे पहले इस कंपनी का फंडामेंटल को समझते हैं। तो मैं आपको लेके आ चुका हूँ स्क्रीनर डॉट इन पे। इस कंपनी का अगर आप डिटेल्स देखेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी जो है फाइनेंस और इन्वेस्ट पे काम करता है, ठीक है, कैपिटल मार्केट में। तो इस कंपनी का आप टोटल मार्केट कैप देख सकते हो 53.5 करोड़ का मार्केट कैप है। करंट share price 50 पैसे का हो चुका है। हाईएस्ट बनाया था इस साल में लगभग चार रुपये के आसपास। और लोएस्ट प्राइस अगर देखा जाए तो 45 पैसा रहा इस साल में इस कंपनी का लोएस्ट प्राइस। शेयर का प्राइस चार रुपये से 45 पैसा हो चुका है, लेकिन इसका वैल्यूएशन जो है अभी भी महंगा है। इसका नंबर्स बहुत ज़्यादा बहुत बढ़ चुका है इस वक्त अभी भी। तो प्राइस अर्निंग रेशियो के मुताबिक इस कंपनी में अभी भी बहुत ज़्यादा वैल्यूएशन है। तो यहाँ पे बाकी का चीज़ें देख लेते हैं। बुक वैल्यू देख सकते हो, साठ पैसे का बुक वैल्यू है कंपनी का, डिविडेंड नहीं देता ये कंपनी आपको। और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड का नंबर इस वक्त one point sixty eight percent है। और रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर देख सकते हो one point sixty seven percent है। और कंपनी का फेस वैल्यू है दोस्तों एक रुपये का, ठीक है। मैं बहुत ज़्यादा कुछ बोलूँगा नहीं, मैं आपको चार्ट पैटर्न को एनालाइज करते वक्त सारी जानकारी दे दूँगा। तो यहाँ पे देख सकते हो कंपनी इज ऑलमोस्ट डेट फ्री है, कंपनी डेट फ्री है। यहाँ पे देख सकते हो stock is trading at zero point eighty five times इस बुक वैल्यू। बुक वैल्यू का नंबर्स भी अच्छा है। बुक वैल्यू के नंबर्स के मुताबिक इस वक्त कंपनी पे निवेश करने का थोड़ा बहुत चांसेस है। यहाँ पे अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ देखेंगे कंपनी का सेल्स ग्रोथ बीते पाँच साल के मुकाबले में सेल्स ग्रोथ घट चुका है चौबीस परसेंट का। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ आप देख सकते हो प्रोमोटर्स के पास सिर्फ डेढ़ परसेंट का होल्डिंग है। तीसरा इंपॉर्टेंट चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो रिटर्न ऑन इक्विटी पे बीते तीन सालों में आधा परसेंट का रिटर्न ऑन इक्विटी रहा कंपनी का नंबर्स। इसका सेल्स देख लेते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट देख लेते हैं।
तो देख सकते हो सितंबर के क्वार्टर में कंपनी को एक्सपेंस हुआ है zero point seventy eight crore का, सेल हुआ है one point zero three crore का। तो कंपनी जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट में प्रॉफिट में zero point twenty five crore. जून के क्वार्टर में company zero point sixty five crore जो है लॉस पे था, लॉस को कवर करके कंपनी यहाँ पे प्रॉफिट में आ चुका है इस क्वार्टर में। तो नेट प्रॉफिट देख सकते हो, नेट प्रॉफिट में भी आपको सेम दिखेगा, zero point seventy seven crore company पिछले क्वार्टर में लॉस पे था, यहाँ पे zero point twenty four crore company जो है प्रॉफिट में आ चुका है। तो एक बार ईयर ऑन ईयर भी देख लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हो टू पॉइंट ट्वेंटी एट करोड़ का कंपनी का जो है एक्सपेंस हुआ है इस साल में और सेल हुआ है कंपनी का two point seventy one crore. तो कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट में यहाँ पे इस साल में है zero point forty three crore. Quarter and quarter वहाँ पे जो रिजल्ट है वहाँ पे अच्छा था, बट यहाँ पे ईयर ऑन ईयर अगर रिजल्ट देखेंगे तो यहाँ पे नेगेटिव है, ठीक है। एक वन पॉइंट टेन करोड़ का जो प्रॉफिट था इससे पहले साल में कंपनी का only zero point forty three crore हो चुका है। तो एक करोड़ से कंपनी आधा करोड़ पे आ चुका है। ये चीज़ें आपको दिमाग में रखना है। नेट प्रॉफिट में भी आपको सेम दिखेगा, वन पॉइंट ज़ीरो टू करोड़ से कंपनी जो है आ चुका है ज़ीरो पॉइंट थर्टी टू करोड़ का। तो यहाँ पे कंपनी का सेल्स ग्रोथ देख सकते हो, दस साल से कंपनी का सेल्स ग्रोथ नेगेटिव है। दस साल का देखेंगे, पाँच साल तीन साल सब नेगेटिव है। इस साल में थोड़ा सा ठीक ठाक है, सेवेंटी नाइन परसेंट का सेल्स ग्रोथ है। तो दस साल से नेगेटिव है तो ये ज़्यादा मैटर नहीं करेगा। यहाँ पे कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ अच्छा है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे सी ए जी आर कंपनी का नेगेटिव है। तो ये भी चीज़ें आपको दिमाग में रहनी चाहिए। यहाँ पे एटलीस्ट कम से कम ये तीनों चीज़ें जो है परफेक्ट होना चाहिए और साथ में इसका भी नंबर्स ठीक ठाक होना चाहिए, तो एक अच्छा नंबर्स माना जाता है। यहाँ पे प्रोमोटर्स का होल्डिंग देख सकते हो, one point fifty two percent का प्रोमोटर्स का होल्डिंग है, पूरा का पूरा होल्डिंग जो है पब्लिक का है। तो ये चीज़ें आपके दिमाग में होनी चाहिए। लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी पे इस वक्त निवेश करने का अगर फंडामेंटली देखा जाए तो यहाँ पे निवेश करने का चांसेस नहीं है। लॉन्ग टर्म के लिए आपको इस तरह की कंपनियों पे इस वक्त बिल्कुल निवेश नहीं करना है। आपको अच्छे अच्छे मार्केट लीडर क्वालिटी के शेयर्स को चुनना है, जो भी आज के टाइम पे जो है मार्केट लीडर शेयर्स सस्ते प्राइस में आ चुका है। मार्केट नीचे आ रहा है धीरे धीरे, तो आपको और भी सस्ता प्राइस में मिलने की चांसेस है। तो जितना हो सके दोस्तों क्वालिटी के शेयर्स को चुनिए लॉन्ग टर्म के लिए, वहाँ पे आपको ज़्यादा प्रॉफिट रहेगा। इस तरह के शेयर्स जो है जुए की तरह काम करता है, ठीक है। चार्ट पैटर्न को भी थोड़ा बहुत एनालाइज कर लेते हैं। तो चार्ट पैटर्न देखा जाए तो आज के दिन कुछ भी रिटर्न नहीं दिया कंपनी, जहाँ तक ओपनिंग हुआ था वहीं पे क्लोजिंग दिया। इस हफ्ते में चार परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है कंपनी का। मंथली चार्ट पैटर्न देखा जाए तो सात साढ़े सात परसेंट गिर चुका है इस महीने में। सिक्स मंथ का चार्ट पैटर्न देखेंगे दोस्तों लगातार डाउन ट्रेंड पर, ठीक है। कंपनी गिरते गिरते साठ परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दे चुका है छः महीने में। बट ये उस तरह की कंपनी नहीं है कि मार्केट अच्छा हो जाएगा तो ये ऊपर चला जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। पेनी स्टॉक्स है, जब नीचे जाना रहता है तो जाता ही रहता है, मार्केट किधर जाए उनको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, तो इस तरह काम करता है। वन ईयर का चार्ट पैटर्न के मुताबिक सिक्सटी फोर परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दे चुका है, लगातार अभी भी डाउन ट्रेंड पे है इसका chart pattern. Max five year का देख लेते हैं, मैक्स फाइव ईयर में देखेंगे दस परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है। और पाँच साल में अगर आप इसका यहाँ पे चार्ट पैटर्न देखेंगे दोस्तों तो मैं आपको दिखा देता हूँ।
इसका चार्ट पैटर्न 2018 से देख लेते हैं, ठीक है। 55 पैसे का चार्ट पैटर्न था 2018 तक। उसके बाद आप देखेंगे तो ये 4 पैसे 5 पैसे में भी आ चुका था 2020 तक कोरोना का टाइम पे। हालांकि बहुत अच्छा खासा रिकवर कर चुका है, बट यहाँ पे जो है इस कंपनी को लेके पंप एंड डंप बहुत ज़्यादा हुआ था। कंपनी को एडवर्टाइजमेंट करके इसका शेयर प्राइस महंगा करवाया गया था, ठीक है। ये चीज़ आपके दिमाग में होनी चाहिए। कंपनी उस पंप एंड डंप के स्कीम से अभी भी उभरा नहीं है। यहाँ पे बड़ा सेलिंग आया जिसके कारण अभी लगातार कंपनी के ऊपर जो है प्रेशर है, सेलिंग प्रेशर। तो इस कंपनी पे निवेश करने से पहले ये भी चीज़ें आपको दिमाग में रखना है। Max to max chart pattern देख लेते हैं। कंपनी 84% का नेगेटिव रिटर्न दे चुका है। कंपनी लिस्टिंग हुआ था एक्चुअली 2007 में 3 रुपये के आसपास, 3 का शेयर गिर के 3 पैसे पे भी आ चुका था। तो जब गिरना रहता है कंपनी एकदम गिरता ही रहेगा, ठीक है। 5 पैसा 10 पैसे पे भी अगर आ जाता है इन फ्यूचर तो वहाँ फिर भी गिरता ही रहेगा वो, ठीक है। गिरावट का कोई अंत नहीं है अगर गिरना शुरू होता है तो। तो ये थी हमारा पॉइंट ऑफ व्यू इस कंपनी को लेके। आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है कमेंट बॉक्स में दोस्तों ज़रूर बताना। और लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहते हैं, अगर आप वाकई में शेयर बाजार से पैसा कमाना चाहते हैं तो अच्छे अच्छे क्वालिटी के शेयर्स को चुनिए। लॉन्ग टर्म में वहाँ पे आपको मुनाफा होने की चांसेस ज़्यादा रहता है और इस तरह के शेयर्स में मुनाफा भी होता है, लेकिन यहाँ पे नुकसान का चांसेस ज़्यादा रहता है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले video में एक और ऐसी ही जानकारी के साथ। हमारी video को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।